नमस्कार, दैनंदिनी पढ़ो पढ़ाओ में स्वागत है आपका। हम हिंदुस्तान में भारतवर्ष में रहते हैं और यहाँ रहकर यदि कोई कहे कि हिंदू शब्द की परिभाषा क्या हो सकती है, हिंदू शब्द के उद्भव का इतिहास क्या है, आखिर क्या है हिंदू, है ना अजीब सवाल, कहाँ से आया हिंदू, कैसे हुई उत्पत्ति हिंदू शब्द की? आइए ऐसे प्रश्नकारों के ज्ञान में वृद्धि के लिए कुछ ज्ञान की बातें उन्हें बताई जाए। हमारे देश भारत को हिंदुस्तान के नाम से जाना जाता है। स्वाभाविक मानस विवेक हिंदुस्तान अर्थात जहां हिंदू रहते हैं ऐसा समझ सकता है और अधिकांश लोग ऐसा ही समझते हैं। भारत में अधिकांश जनसंख्या हिंदुओं की है। वे हिंदू धर्म का पालन करते हैं। जनसंख्या में हिंदुओं की बहुलता वाला देश हिंदुस्तान है, परंतु हिंदू राष्ट्र नहीं है यह। भारत एक धर्मनिरपेक्ष देश है जहां सभी धर्मों को एक समान दृष्टि से देखा जाता है। हिंदुस्तान अर्थात हिंदू राष्ट्र। यह अवधारणा और बलवती हो गई जब इसका मुस्लिम जनसंख्या बाहुल्य हिस्सा टूटकर अलग हुआ और पाकिस्तान बना, जो आज मुस्लिम राष्ट्र के रूप में जाना जाता है। यह भी अजीब विडंबना है, वैश्विक इतिहास के सर्वाधिक प्राचीन राष्ट्र की पहचान इससे टूटकर अलग हुए छोटे से हिस्से की धर्म संस्कृति के आधार पर हो। यह प्रतीत होता सत्य है, परंतु सत्य नहीं। तो आइए जानें आज हिंदू शब्द की उत्पत्ति कैसे हुई। इससे पहले एक बार फिर बता दें कि हिंदुस्तान हिंदू राष्ट्र नहीं, एक धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र है। भारत में बहुत से लोग हिंदू हैं और वे हिंदू धर्म का पालन करते हैं। अधिकतर लोग सनातन धर्म को हिंदू धर्म मानते हैं। वहीं कुछ लोग यह कहते हैं कि हिंदू शब्द सिंधु से बना है और यह एक फारसी शब्द है, पर ऐसा नहीं है। यह हिंदू शब्द की महानता को महीन करने का प्रयास है। हमारे वेदों और पुराणों में हिंदू शब्द का उल्लेख मिलता है। आज हम आपको बता रहे हैं हिंदू शब्द कहाँ से मिला। ऋग्वेद के बृहस्पति अग्यम में हिंदू शब्द का उल्लेख इस प्रकार आया है। हिमलयम समारभ्य यावत इंदु सरोवरम तम देव निर्मितम देशम हिंदुस्थानम प्रचक्षते। अर्थात हिमालय से इंदु सरोवर तक देव निर्मित देश को हिंदुस्तान कहते हैं। सिर्फ वेद ही नहीं बल्कि शैव ग्रंथ में हिंदू शब्द का उल्लेख इस प्रकार किया गया है। हीनम च दुष्यते हिंदू रीत्युच्च ते प्रिय। जो अज्ञानता और हीनता का त्याग करे उसे हिंदू कहते हैं। और इससे मिलता जुलता लगभग यही श्लोक कल्पद्रुम में भी दोहराया गया है, हीनम दुष्यति इति हिंदू, अर्थात जो अज्ञानता और हीनता का त्याग करे उसे हिंदू कहते हैं। पारिजात हरण में हिंदू को कुछ इस प्रकार कहा गया है, हिनस्ति तपसा पापाम दैहिकाम दुष्टम हेति भी शत्रुवर्ग च स हिंदुर्भी धीयते। अर्थात जो अपने तप से शत्रुओं का, दुष्टों का और पाप का नाश कर देता है वही हिंदू है। माधव दिग्विजय में भी हिंदू शब्द को कुछ इस प्रकार उल्लेखित किया गया है, ओंकार मंत्र मूलाढ्य पुनर्जन्म दृढ़ाशय गौ भक्तो भारत गरुर Hindu हिंसनः दूषकः, अर्थात जो ओमकार को ईश्वरीय धुन माने, कर्मों पर विश्वास करे, गौपालक रहे तथा बुराइयों को दूर रखे, वही हिंदू है। केवल इतना ही नहीं, हमारे ऋग्वेद में बिव हिंदू नाम के बहुत ही पराक्रमी और दानी राजा का वर्णन मिलता है। बिव हिंदू ने छियालीस हजार गौ माता दान में दी थी। ऋग्वेद मंडल में भी उनका वर्णन मिलता है। ऋग्वेद में एक ऋषि का उल्लेख भी मिलता है जिनका नाम सैंधव था, जो मध्यकाल में आगे चलकर हैंदव, हिंदव नाम से प्रचलित हुए, जिसका बाद में अपभ्रंश होकर हिंदू बन गया। वेदों में वर्णित उक्त बातों से हिंदू शब्द कितना प्राचीन है यह स्पष्ट हो जाता है। हिंदू प्राचीन पुरातन वर्णन सात्विक श्रेणी को समाहित किए हुए शब्द के रूप में वर्णित है। इसके बावजूद ऐसा भी कहा जाता है, प्राचीनता के इतिहास को समेटे हिंदू शब्द का आधुनिक धर्म और ग्रंथ के शब्दकोश के वॉल्यूम सिक्स संदर्भ सिक्स नाइन नाइन के अनुसार हिंदू शब्द का प्रादुर्भाव या कहें प्रयोग भारतीय साहित्य या ग्रंथों में मुसलमानों के भारत आने के बाद हुआ था। भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने अपनी प्रसिद्ध पुस्तक द डिस्कवरी ऑफ इंडिया में पेज नंबर चौहत्तर और पचहत्तर पर लिखा है कि the word Hindu can be earliest traced to a source a tantric in eighth century and it was used initially to describe the people, it was never used to describe religion. अर्थात पंडित जवाहरलाल नेहरू के मुताबिक हिंदू शब्द तो बहुत बाद में प्रयोग में लाया गया। हिंदुज्म शब्द की उत्पत्ति हिंदू शब्द से हुई और यह शब्द सर्वप्रथम उन्नीसवीं सदी में अंग्रेजी साहित्यकारों द्वारा यहाँ के बाशिंदों के धार्मिक विश्वास हेतु प्रयोग में लाया गया। यह भी एक नई परिभाषा कर दिया गया। नई शब्दकोश ब्रिटानिका के अनुसार, जिसके वॉल्यूम बीस संदर्भ पाँच सौ इक्यासी में लिखा है कि भारत के बाशिंदों के धार्मिक विश्वास हेतु ईसाई जो धर्म परिवर्तन करके बने को छोड़कर, अर्थात ईसाई जिन्होंने धर्म परिवर्तन कर लिया उन्हें छोड़कर हिंदुज्म शब्द सर्वप्रथम अंग्रेजी साहित्यकारों द्वारा सन 1823 में इस्तेमाल किया गया था। ये एक नई परिभाषा हिंदू की जानिए आप। इसी कारण भारत के कई विद्वानों और बुद्धिजीवियों का कहना है कि हिंदुज्म शब्द के इस्तेमाल को धर्म के लिए प्रयोग करने के बजाय इसे सनातन या वैदिक धर्म कहना चाहिए। बहरहाल प्राचीनता और आधुनिक विचारों के भंवर में तैरते हिंदू शब्द पर स्वामी विवेकानंद के अनुसार यह वेदटिष्ट धर्म होना चाहिए, यही सार्थक प्रतीत होता है। विडंबनाओं पर विराम इसी से लग सकता है। आपने जाना हिंदू शब्द की उत्पत्ति कैसे हुई। दैनंदिनी पढ़ो पढ़ाओ में यह थी हिंदू शब्द के बारे में जानकारी।